इस वीडियो महम लोग भारत के सभी राजिय और उसके रजधानी के नाम को जानने वाले हैं तो चलिए इस वीडियो को हम सुरू करते हैं अगर यहाँ वीडियो आपको आचा लएगा ते इस वीडियो को लाइक किजिएगा और चैनल पर पहली वराए हैं ते चैनल को जरू सब्सक्राइब किजिएगा इसमें मैंने सबसे पहला नमर पर रखा है पंजाब को पंजाब की रजधानी है चंडीगाड उसके बाद इमाचल पर्देस इसकी रजधानी है सिमला अगला है राजस्थान, इसकी रजधानी है जैपूर, उसके बाद है सिक्किम, इसकी रजधानी है गंगटोक, उसके बाद है तेलांगाना, इसकी रजधानी है हैतरावाद, उसके बाद अगला है तरिपूरा, इसकी रजधानी है अगर तला उसके बाद है अरूनाचल पर्देश ते इसकी रलधानी है इटानगर अगला है च्छतिस गड़ ते इसकी रलधानी है रायपूर उसके बाद है हरियाना इसकी रलधानी है चंडीगर उसके बाद है करनाटक ते इसकी रलधानी है बेंगलुरू अगला है केरल, तकेरल की रलधानी है तिरुवंतपूरम उसके बाद है मध्यपरदेश, इसकी रलधानी है भोपाल ठीक, उसके बाद है महाराष्ट्र, इसकी रलधानी है मुंबई उसके बाद है मणीपूर, इसकी रलधानी है इमफाल अगला है मेगालय तेसकी रलधानी है सिलंग उसके बाद है मिजोरम तेसकी रलधानी है हाईजोल उसके बाद है नागालाइन तो नागालाइन की रलधानी है कोहिमा उसके बाद है उडिसा तो उडिसा की रलधानी है भूनेस्वर उसके बाद की अगला राज है विहार, तो विहार की रलधानी है पटना उसके बाद है असम, तो असम की रलधानी है दिस्पूर उसके बाद है गोवा, तो गोवा की रलधानी है पनजी अगला है जारखंड, तो जारखंड की रलधानी है राची उसके बाद हैं आंध्र पर्देश, तेसकी रल्दानी हैं अमरावती, उसके बाद हैं गुजरात, ते गुजरात की रल्दानी हैं गांधी नगर उसके बाद है उतर पर्देश, तेसकी रल्धानिय लखनौव, उसके बाद है उत्राखंड, तेसकी रल्धानिय देहरादू, उसके बाद है पच्छिम भंगाद, तेसकी रल्धानिय कोलकता, उसके बाद है तमिल नाडू, तेसकी रल्धानिय चेनाई